अगर आपके बच्चे अभी छोटे हैं और आप उनके फ्यूचर के लिए चिंतित हैं कि आने वाले टाइम में उनके खर्चे बढ़ने वाले हैं, चाहे से उनकी हायर एजुकेशन की बात हो या फिर आपका कोई और उनके लिए बड़ा लक्ष्य है, उसके लिए आपको पैसों की ज़रूरत तो ज़रूर पड़ने वाली है। लेकिन अगर आपके पास घर नहीं है तो आपने अपने लिए एक घर का plan भी ज़रूर सोचा होगा, लेकिन आपके पास जो पैसे आते हैं वो मंथली बेसिस पर ही खर्च हो जाते हैं, उसमें से आप कुछ भी सेविंग नहीं कर पाते हैं और आपका जो सपना है अपने लिए एक घर बनाने का वो भी पूरा नहीं हो पाता है, क्योंकि आप उसके बारे में सीरियस होकर नहीं सोच पाते हैं। क्योंकि आप ज़्यादा नहीं थोड़े बहुत पैसे बचत करते हैं और एक निवेश plan करते हैं तो उससे भी आप अपने लिए एक बड़ा फंड बना सकते हैं। चाहे से आपके बच्चों के लिए एक बड़े फंड की ज़रूरत हो उसे भी पूरा कर सकते हैं, या फिर आप यहाँ पर अपने घर के लिए भी एक बड़ा फंड बना सकते हैं। हम ज़्यादा की बात नहीं कर रहे हैं कि आपको लाख दो लाख रुपए निवेश करने हैं। अगर आप कम पैसे भी निवेश करते हैं तो यहाँ पर हम एक ऐसा plan लेकर आए हैं जिसके अंदर आप 1 करोड़ 13 लाख रुपए तक फंड बना सकते हैं और इसके लिए आपको जो अमाउंट है वो सिर्फ एक बार निवेश करना होगा सैंतालीस हज़ार आठ सौ उनचास रुपये का। यानी ये अमाउंट कोई ज़्यादा बड़ी रकम नहीं है, सिर्फ इस अमाउंट को आपको निवेश कर देना है और इसे निवेश करके भूल जाना है। लेकिन जब बात आती है निवेश ऑप्शन की तो यहाँ पर बड़ी परेशानी होती है कि हम कहाँ पर अपने पैसे को निवेश करें जिससे हमें रिटर्न अच्छा मिल जाए और यहाँ पर हमारे पैसे पर कम रिस्क के साथ एक बड़ा प्रॉफिट भी मिल जाए। तो दोस्तों अगर हम पिछले कुछ सालों की बात करें तो mutual funds एक ऐसा ऑप्शन रहा है जहां पर लोगों ने ज़्यादातर पैसे को निवेश किया है, क्योंकि mutual funds का ए यू एम 40 लाख करोड़ रुपए से ज़्यादा हो चुका है। इस बात से आप सोच सकते हैं कि mutual funds के अंदर लोगों ने कितना ज़्यादा पैसे को निवेश किया है। यहाँ पर निवेश की एक वजह यह भी है कि यहाँ पर जो रिटर्न है वो पिछले कुछ सालों में काफ़ी ज़बरदस्त मिला है। अगर आप उससे कंपेयर करेंगे बैंक एफडी के साथ, एलआईसी के पॉलिसी के साथ या फिर बॉन्ड के साथ, तो उससे ज़्यादा रिटर्न ही आपको देखने के लिए मिलेगा। यही वजह है कि यहाँ पर लोग कम पैसे को निवेश करके एक बड़ा फंड भी बना लेते हैं। यहाँ पर हम आपके लिए कोटक का एक ऐसा ही mutual fund plan लेकर आए हैं जिसका आज हम रिव्यू करेंगे और देखेंगे कि कैसे इसमें आप सैंतालीस हज़ार आठ सौ उनचास रुपये का एक बार निवेश करते हैं तो इससे आप 1 करोड़ 13 लाख रुपए का फंड कितने टाइम के अंदर बना सकते हैं। तो दोस्तों उससे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें। दोस्तों जिस plan की हम बात कर रहे हैं वो है Kotak small cap fund direct plan growth. यहाँ पर mutual funds के अंदर अगर हम रिटर्न की बात करते हैं तो इसमें तीन फंड ज़्यादा पॉपुलर हैं जिनके अंदर लोग ज़्यादा पैसे को निवेश करते हैं, एक largecap fund, दूसरे midcap और तीसरे small cap fund. लेकिन यहाँ पर अगर रिस्क की बात की जाए तो सबसे ज़्यादा रिस्क होता है आपका स्मॉल कैप कैटेगरी के अंदर। लेकिन अगर आप कम पैसे निवेश करके और उस पर रिस्क ले सकते हैं तो यहाँ पर आप पैसे को निवेश कर सकते हैं। और आप जब भी mutual funds के अंदर निवेश करते हैं तो इस बात को आप ज़रूर चेक करें कि जिस mutual funds के अंदर आप पैसे को निवेश कर रहे हैं उसने पहले कितना रिटर्न दिया था और फ्यूचर में उसका कितना रिटर्न आपको मिल सकता है। यहाँ पर आप इसके पोर्टफोलियो को भी ज़रूर ट्रैक करें कि यहाँ पर जो आपका पैसा है वो किन स्टॉक के अंदर निवेश किया जाएगा। जिस कोटे के plan की हम बात कर रहे हैं इसका ऑल टाइम का रिटर्न है 20.19% का, जबकि पिछले पाँच साल में भी रिटर्न है 25.34% का, जबकि पिछले तीन साल का जो रिटर्न है एनुअली वो 35.39% है और एक साल में भी रिटर्न 19% से ज़्यादा इस फंड ने दिया है। लेकिन जब बात करते हैं हम निवेश की तो इसके अंदर आप लमसम पैसे को निवेश कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर आप जो भी पैसा निवेश करते हैं उसका कोई लॉक इन पीरियड नहीं होता है। जब भी आपको पैसों की ज़रूरत पड़ जाती है तभी आप यहाँ से अपने पैसे को निकाल सकते हैं। यहाँ पर 20% का रिटर्न आपको मिला है और इतना ही रिटर्न अगर आपको मिल जाता है, सैंतालीस हज़ार आठ सौ पचास रुपये का निवेश करते हैं पाँच साल के लिए, तो पाँच साल के टाइम पीरियड में इस पर आपको इकहत्तर हज़ार दो सौ पंद्रह रुपये का कुल रिटर्न मिल जाएगा और पाँच साल में इस पैसे की वैल्यू होगी एक लाख उन्नीस हज़ार चौंसठ रुपये की। लेकिन यहाँ पर कंपाउंड रिटर्न से लंबे टाइम में आपको ज़्यादा फायदा मिलता है। दस साल के टाइम पीरियड में सैंतालीस हज़ार आठ सौ उनचास रुपये की वैल्यू होगी दो लाख छियानवे हज़ार दो सौ अड़सठ रुपये की, जबकि इसमें रिटर्न मिलेगा दो लाख अड़तालीस हज़ार चार सौ उन्नीस रुपये का। इसी तरह दोस्तों अगर हम यहाँ पर पंद्रह साल के टाइम पीरियड की बात करते हैं तो इसमें रिटर्न मिलेगा छः लाख नवासी हज़ार तीन सौ बासठ रुपये का और यहाँ पर कुल मिलाकर आपके पास सात लाख सैंतीस हज़ार दो सौ ग्यारह रुपये का फंड होगा। जबकि अगर हम बीस साल की बात करते हैं तो इसमें आपको अट्ठारह लाख चौंतीस हज़ार चार सौ सोलह रुपये का फंड मिल जाएगा और रिटर्न इसमें सत्रह लाख छियासी हज़ार पाँच सौ सड़सठ रुपये का होगा। लेकिन दोस्तों पच्चीस साल में आपको पैंतालीस लाख चौंसठ हज़ार छः सौ चौदह रुपये का कुल फंड मिल जाएगा, जबकि रिटर्न इसमें पैंतालीस लाख सोलह हज़ार सात सौ पैंसठ रुपये का होगा। इसी तरह तीस साल में आप सिर्फ सैंतालीस हज़ार आठ सौ उनचास रुपये का निवेश करके एक करोड़ तेरह लाख अट्ठावन हज़ार दो सौ उन्नीस रुपये का फंड बना सकते हैं और इसमें रिटर्न जो मिलेगा वो लगभग एक करोड़ तेरह लाख दस हज़ार तीन सौ सत्तर रुपये का होगा। दोस्तों यहाँ पर इस फंड के अगर हम N A V net asset value की बात करते हैं तो प्राइस इसका भी है टू हंड्रेड ट्वेंटी फाइव रुपीज़ का, यानी कि आप लमसम जब पैसे निवेश करेंगे और उस दिन जो भी एन ए वी का प्राइस होगा उसके हिसाब से ही आपको यूनिट लॉट की जाती हैं और इसी पर आप प्रॉफिट या लॉस को भी डेली बेसिस पर ट्रैक कर सकते हैं। फंड की रेटिंग फोर है, जबकि फंड साइज़ की बात करें तो इस फंड का ए यू एम बारह हज़ार चार सौ उनतालीस करोड़ रुपए है, यानी इतने पैसे लोगों ने इस mutual fund plan के अंदर निवेश किए हुए हैं। जबकि लमसम अगर आप चाहें तो पाँच हज़ार रुपये से निवेश कर सकते हैं। मोटा मोटा अगर बात की जाए इस फंड के टॉप होल्डिंग की तो इसमें C N, Century Plyboard, Ratnamani Metal, Blue Star यानी कुल मिलाकर स्मॉल कैप कैटेगरी के 76 स्टॉक के अंदर पैसे को निवेश किया गया है। यहाँ पर ये ऐसे स्टॉक हैं जिनके अंदर पोटेंशियल ग्रोथ आपको काफ़ी अच्छी मिल सकती है।
केमिकल सेक्टर और कैपिटल गुड्स के अंदर ज़्यादातर पैसे को निवेश किया गया है और फंड का बीटा काफ़ी कम है 0.78 का। दोस्तों फंड का बीटा अगर एक से कम होता है तो फंड के अंदर जो रिस्क है वो भी कम माना जाता है। यहाँ पर एक्सपेंस रेशियो यानी कि खर्चा भी कम है 0.44% का। जबकि एग्जिट लोड की बात करते हैं यानी कि आप जो पैसा निवेश करते हैं उसमें से तीन सौ पैंसठ दिन से पहले 10% यूनिट रिडीम करते हैं तो आपको 1% एग्जिट लोड चार्ज देना होता है। जबकि यहाँ पर टैक्स की बात करें तो एक साल से पहले रिटर्न पर 15% का टैक्स होता है, जबकि एक साल के बाद अगर आपको 1 लाख रुपए से ज़्यादा प्रॉफिट होता है तो 10% का एल टी सी जी टैक्स देना होता है। फंड मैनेजमेंट टीम में पंकज, अर्जुन और हरीश इस फंड को मैनेज कर रहे हैं। लेकिन अगर कोटक ए एम सी की बात करते हैं तो फंड हाउस के पास लगभग 3 लाख करोड़ रुपए का ए यू एम है। एसेट के हिसाब से 5 नंबर पर रैंक आती है और 1994 को Kotak Mahindra mutual fund house start हुआ था। तो दोस्तों अगर आप लमसम अपने पैसे को निवेश करके उस पर रिस्क लेकर एक बड़ा फंड बनाना चाहते हैं तो यहाँ पर आप कम पैसे निवेश करके भी एक बड़ा फंड आसानी से बना सकते हैं। म्यूचुअल mutual funds के अंदर हमें यही बेनिफिट मिल जाता है कि यहाँ पर हम कम पैसे निवेश करके अपने किसी भी टारगेट को पूरा कर सकते हैं। लेकिन ये वीडियो आपके एजुकेशन पर्पज़ के लिए है। जब आप mutual funds के अंदर निवेश करें तो आप अपने जोखिम को भी ज़रूर चेक कर लें। यहाँ पर आप कितने टाइम के लिए निवेश करना चाहते हैं, कितना आपको प्रॉफिट मिल सकता है, या फिर आने वाले टाइम में अगर कोई बड़ा क्रैश आता है स्टॉक मार्केट के अंदर तो उस कंडीशन में आप पैसे को रख सकते हैं, फिर निकाल सकते हैं। दोस्तों स्टॉक मार्केट के अंदर बहुत ज़्यादा जोखिम होता है, इस बात को भी आपको ज़रूर चेक करना है। वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेश्चन होता है तो आप हमें ज़रूर बताइए। पसंद आती है तो लाइक ज़रूर करें, अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें और चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।